हेलो जी दोस्तों स्वागत थे आपका मेरे योट्यूब चैनल पर अज बुद्वार का देना सुबह से बारिस हो रही थी तो अब जाके थोड़ा तीन बज चुके और बारिस बंद हुई है तो मैं देख आपको ज़रा इधर के साइड के रोख़ड दिखाना चाहरा हूं तो यह देख लोखड बूंग तो यह देखते रोख़ड भी देखेंगें कर declining घंटाश्रं के दिखंग तो साइड के गांगे तो कफीड़े मेन मारकेत ब्लॉग लॉग हुए सब्सक्राय in के रम वीचा रास्त मेनBER के को आनल से अनल हो तो मैंने अज अटा रहा है क्यूंकि अभी अंधेरा हुड़ा है कि इसलिए अट्रावाइट साव भी दिखता है कहा तो बेखो नहिरों में कितना जगा पानी अरका है तो तक का है कि हुआ ही पानी आएगा निती वाला पानी आ रहा है जो सुबह से कफी बारिष हो गई थी मैं पहले सोच रहा था सुबह निकलों व्लागिन करने लेकिन बारिष ने कर दिया प्लान खराब कोई बाद निकलेंगे और एक बड़ा ही रख़ड का बार वाला व्लाग बनाएंगे क्योंकि एक फिलिंग आनी चाहिए कि वायके में को अब लुगा रहा है तो आपको दिखेगा उपर का सभी जाहता है मुझे लगता है तो कि आवाज कैसे आएगी ओज सकता है ख़डाब आए क्योंकि इसमें विंड पफ भी नहीं है जो हमें जिसे डेट कैते है तो बी मेरा खो गया तो इस वर दिक्कत आती है इस वरी से मैं है जुआ है पिलिभाणी की सुर्षए जिसे कैते हैं तक होगी जादाए को नहीं सुनाए दे एक रहा है। ज़ह पीजोँर कि यह पर बावर का थे पान यह रहाई पानी है अब मैं कैसे दिखा अपको दिख पारह भागा आपको आ रहाई पानी तो क्या करें यहां पर जरह यहां से क्रॉस कर लेते थोड़ा एक हिस्से में फ्रंट कैसे कर रहा हूं और यह मेरा आगे का रिकॉर्ड करेगा ताकि आपको फिलिंग आज़ा है कि पानी कैसा रखाए तो चलते थमनेल भी बन जाएगा इसी बाने तो इसमें तो निकल जाती है काड़ी कोई दिक्कत नहीं है अगर यह पुल नहीं भी होता तो अम निकल जाते हैं से लेकिन यह तो शुरुआ तो बरसा शुरू यह आप यह बाभी मैं सबसे रिक्वेश्ट करने चाहता हैं की रोखण में मत जाना मैं इस रोखण में इस ले जा रहा हूं क्योंकि मैं इस रोखण कर चपप चपप यांनता हूं तो मुझे पता खड़े और नहीं है सब जानता हूं मैं तो मैं अभ बहूबाई है यहां पर आप खबर परते हैं मेरे दर की काफी खनन होता है उसे इसे नजी में घड़े हुए तो वहां को यवे तैने जाता है तो दूब भी सकता है तो इसे लोखर से मैं मेरे वीडियो को बनाने का बकसद सिर्फ इंटर्टेन्मेंट हो सब में आपको थोड़ा बथाना भी चाता हू आप अब अब दोस्तों आगया मैं आप रोख खड में अब जर आपको दिखाते है ओ भाई कितना ज्यादा पानी आ रखा है कि पैदा जाना भी मुस्किल मुस्किल क्या ना मुंकिन हो रखा है पैदा जा भी नी सकते हम यहाँ कि बहुत मिट्टी वाला पानी जब इकदम से बारिस आती है उससे बाड़ इस तरीके से पानी आता मिट्टी लेके नहीं तो यहाँ पर ऐसे साब भी पानी आता जिसमें ना आते लोग तो यह पुल भी देखो पुल का काम इसी लिए हो रहा है ताकि यहांसे ऐसी बारिस साजाए तो पुल से लोग जा सके लेकिन पुल अभी वन थाड़ काम बाकी इसका एक भाईया और आ गए लेकिन नहीं निकल पाएगी मुझे तो पहली से पता होता कि बंद था यह रास्ता लेकिन हम तो कंटेंड के लाए थे तो यारब मैं क्या करूं मैं रतुआ हाँ जी मार्केट से तो आप माउ कोड से निकलना पड़ेगा आपको एड़े दोशरे जगे ले जाता हूं दूसे नादियों में लहां भी देखते इतना पाणि आ रख आज करणनासरम चलते हैं दुपार राद तो देख़ेंगे는데 में जन्ने में पानी भी थोड़ा साह था लेकिन अगंतित वाद बढ़े मिप्टी वाला पानी का जन्ना बड़ल गया होगा पूरा जन्ना का मग बाहर जादा दिखरी होगी अधर आज तो चलो आज कर ना सरं की तरफ ले जाते हैं कि यूंकि यह से करना सरंच वह से सोट है जाना पारी आप कर आंना मिदका हम अपारूरह ने साइड की नेया। को थो पूद भी को पारीन में जाता है यह जाना मिद्गी तो लौनायर्श शुक्त मातन है ज्मितां मेरे मदकार सबक्राइब पार्णी मुद zucchini के रचता है तो चलो जी अब यहां से क्या करता हूं मैं आपको वहां भी ले जानते हैं आज कलार घटी का रुखड़ भी तो है एक वहां देखते क्या हो रहा है अरे वहां लारे वहां यह बाइक तो निगल जाएगी मतलब बाइक आ रही है पानी आगे नहीं है बाणी देखो ऐसी होता है बिलकुल पानी नहीं यहां पर हमको कभी कभी लगता है कि एक जगे रुखड़ पानी आ रखाए तो हरी जगे पानी होगा लेकिन ऐसा होता है नहीं और इसका एक्जामपल यहां पर दिखा रहा हूं आपको अच्छी बाते पानी नहीं है तो कि अच्छी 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 के रुखड़ा में पहली बार यहां पर मोटो ब्लागिन कर रहा हूं तो इतना आसान यहां बाई ले जाना एक चीज है समझ लीजिए दोसरे रुखड़ों के मकाबले बड़ा भी होए और इसमें चड़ाई भी और पत्थर भी जाता है इस वहीं से थोड़ा बहुता रखा है बानी यार मने ये तो पहन रखा है ना जूते चलो जे बदरंगली चलो निकल गया हम भी से खड़ते भी पार हो गया है अच्छा लगा यहां बाई ले जाती गए अच्छा मैं आपको एक चीज इंपार्टेन बताता हूं यहां पर जो ध्यान देना है में आगे जब बरसाद में बारीज बढ़ेगी तो वह यह है कि खड़े और के बीच में आपको दिख भी पारा होगा जो यहां से छोटा दिख रहा ना पर उठा वाला बाग तो उठा यहां पर जब बार आएगी नदी में पानी आएगा तो हमको सब संतल लगे गए हमको यहां नाने जाएगा से लगेगा कि भाई यहां तो संतल है मैं ना सकता हूं लेकिन अगर मैं आपको यहां पर तो क्यूंकि दूर है तो छोटा दिख रहा है लेकिन अगर सामने लियां तो बहुत उच्छा वाब उठावा भागे अदबा वाला भाग भी है तो यहां डूमने के चांसे बहत है यहां पर एक लड़का पिसले साल डूब अभी था इसी रोखड़ में एक क्या कई सारे डूबे थे और आगे भी डूब हैंगे अगर ध्यानी रखे जाएगा तो इस बात कर रहा हूं को उर्दवार में ऐसे रोखड़ों के कई सारे इस्तिती हो रखी है लेकिन मैं इस रोखड़ की स्पेचल ही बात करना क्यूंकि मुझे इस तो इस बात को ध्यानत में में वीडियो में यह बताना चाहता हूं एक कर अख्षड यह जह से खोड़ नदी है तो जो को नदी है उसमास पानिया रखा एच जो इस अब जो इस अब दिए ओब बिलकुल थोड़ा ही पानिय और सूक है वह मान सकते ूसे और जो मालन नदी ह करना सरम में दिखाए देती है और यह जो खो नदिये यह हमारी नजी निंब चौड और आगे घराड की तरफ दिखाए देती है जो कैसे होगे न पूरे यह खनने कैसे आलत कर दियां आपर नदिया डिवाइड हो जा रही है और देखो कितना उपर जो मैंने आपको आगे मोटर हमें भी बताया था कि जो उंचाई और गाराय में फरक देखो कितना जादा हो गया ऐसी तो डूपते हैं लोग यह जो नंबर चार्ड का पूल है यह हमारा बच्चा भी भी जा रहे है भाई वाई तो दोस्तो वीडियो खतम भी हो गई क्योंकि मैंने शुरू और खतम एक ही स्पॉड में कर रहा हूं तो यह वीडियो पसंद आए विडियो लाइक कमेंट और चनल सस्क्राइब कीजिएगा और उमीद कीजिएगा कल बारिस ना हो क तो हमारा काम जो होते हैं अधूरे रह जाते हैं मेरा भी ब्लॉग ने बन पाता है और आप स्याम हो गई तो देखो यहां मोटर मवब कोट में भी काफी लोग खेलने लगए पीछे भी खेल ले बॉलीवाल खेल ले तो ठैंक्यू आपका वीडियो देखने के लिए झाल